दोस्तों नमस्कार, VK Knowledge Electrical में आप सभी का स्वागत है। साथियों, आज की इस वीडियो में हम RSEB Rajasthan state electricity board में यानी Rajasthan vidhyut vibhag में जितनी भर्तियां आई है उन सब में नए सिलेबस के बारे में बात करने वाले हैं। सिलेबस चेंज कर दिया गया है, क्या-क्या परिवर्तन हुआ है, पहले क्या पूछा जाता था और अब किस सेक्शन में से कितने क्वेश्चन आएंगे, इसी पर हम डिटेल से बात करने वाले हैं। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन करूंगा कि आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। इसी तरह के न्यूज़ नोटिफिकेशन पाने के लिए आप बेल आइकन को प्रेस करें। साथियों, डिटेल से वैकेंसी के बारे में हम वीडियो पहले से अपलोड कर चुके हैं, किसकी कितनी सीट है इस पर। आज की इस वीडियो में हम नए सिलेबस के बारे में बात करने वाले हैं। ये सिलेबस है अकाउंट्स ऑफिसर का, पर्सनल ऑफिसर यानी पीओ का, असिस्टेंट इंजीनियर यानी एईएन का और जूनियर इंजीनियर, जेईएन, जूनियर केमिस्ट और सूचना सहायक, इन सभी पोस्ट के बारे में है। यानी एलडीसी की जो पोस्ट होती थी उसमें अभी फ़िलहाल कोई परिवर्तन नहीं किया है सिलेबस में, वही रहेगा जो पहले था। टेक्निकल हेल्पर के लिए अभी कोई अपडेट इसमें नहीं है। वीडियो में हम टेक्निकल हेल्पर की भर्ती के बारे में भी बात करेंगे, इसलिए वीडियो को लास्ट तक आप ज़रूर देखें। पहले हम सिलेबस के बारे में बात करेंगे, फिर आपको टेक्निकल हेल्पर की भर्ती के बारे में भी अपडेट देंगे। देखिए दोस्तों, दो पार्ट में पेपर होता था, ए और बी, यानी एक ही पेपर में दो पार्ट होते थे। पहला पार्ट जो है ये होता था प्रोफेशनल नॉलेज, यानी पर्टिकुलर उस पद के लिए जो क्वालिफिकेशन रखी गई थी उस पर आधारित। जैसे मैं बात करूं जूनियर अकाउंटेंट जो होते थे उनके लिए बीकॉम रखा गया था, तो फिर कॉमर्स से आधारित क्वेश्चन आते थे पार्ट ए में। जूनियर इंजीनियर की मैं बात करूं तो इसमें इंजीनियरिंग ट्रेड के क्वेश्चन आते थे, जैसे इलेक्ट्रिकल वाले हैं तो इलेक्ट्रिकल के, मैकेनिकल का है तो मैकेनिकल, सिविल का है तो सिविल के क्वेश्चन आते थे। जूनियर केमिस्ट की जैसे मैं बात करूं तो केमिकल इंजीनियरिंग पर आधारित क्वेश्चन इसमें आते थे। अब क्या होगा, वो का वही रहेगा, यानी पार्ट ए में नो चेंजेस, कहीं पर कोई परिवर्तन नहीं है। पहले क्या होता था, 60 क्वेश्चन आते थे आपके उस क्वालिफिकेशन के आधारित, जो मिनिमम क्वालिफिकेशन रखी गई थी उस पर 120 नंबर के, यानी दो दो नंबर का एक क्वेश्चन होता था। अब भी वही रहेगा, कोई चेंजेज नहीं है। 60 क्वेश्चन आएंगे 120 नंबर के और वही आपको 60 मिनट का इसके लिए टाइम मिलेगा, यानी एक घंटे का। वैसे इसमें कोई, अ, बंटा हुआ नहीं होता है टाइम, क्योंकि एक ही पेपर होता है।
और आपको दो घंटे का समय मिलता है, तो आप कैसे भी मैनेज कर सकते हैं। यानी ये ज़रूरी नहीं है कि पार्ट ए पर आपको साठ मिनट लगाने ही होंगे, ऐसा कुछ नहीं होता है। पार्ट ए में आप चालीस मिनट तीस मिनट में भी हल कर सकते हो, आप पार्ट टू में ज़्यादा टाइम ले सकते हो, इसकी कोई अलग से नहीं था। यानी पार्ट ए किसी भी पोस्ट के लिए चेंजेस नहीं हुआ है। जैसे जेईएन है तो उसके लिए इंजीनियरिंग ट्रेड के साठ क्वेश्चन आएंगे, एक सौ बीस नंबर का आएगा। लेकिन पार्ट बी जो था उसमें देखिए दोस्तों क्या क्या चेंजेस हुआ है। रीजनिंग और मेंटल एबिलिटी के पहले बीस क्वेश्चन आते थे बीस नंबर के, अब केवल आठ ही क्वेश्चन आएंगे आठ नंबर के। ध्यान से देखिएगा दोस्तों, यानी रीजनिंग के बारह क्वेश्चन कम कर दिए इन्होंने, ठीक है। दूसरा जो था इसमें वो था जनरल नॉलेज, राजस्थान के कल्चर संस्कृति इस पर आधारित, ठीक है। बीस क्वेश्चन आते थे बीस नंबर के, इनको बढ़ा करके अब कितना कर दिया, फोर्टी एट कर दिया। यानी फोर्टी एट क्वेश्चन आएंगे और फोर्टी एट मार्क्स के आएंगे। यहाँ पर आपके लिए अट्ठाईस क्वेश्चन बढ़ा दिए, तो ये सीधा सीधा राजस्थान के स्टूडेंट्स को बेनिफिट मिलेगा। जो कैंडिडेट राजस्थान के बारे में ज़्यादा जानते हैं उनको बेनिफिट मिलेगा। हालांकि जैसा कि आप सभी जानते हैं राजस्थान में अदर स्टेट वाले अप्लाई कर सकते हैं और उनके लिए कोई लिमिट नहीं होती, यानी जितनी अनरिजर्व की सीटें हैं उन पर वो सीधे सीधे फाइट कर सकते हैं। अगर टॉप मेरिट में आते हैं तो अनरिजर्व पर वो सभी स्टूडेंट अदर स्टेट के आ सकते हैं, ऐसा संभव भी है। अगर मैं बात करूं हिंदी के लिए दोस्तों, तो जनरल हिंदी के पहले चौदह क्वेश्चन आते थे चौदह नंबर के, अब आठ ही क्वेश्चन आएंगे आठ नंबर के। जनरल इंग्लिश के भी चौदह आते थे चौदह नंबर के, अब आठ आएंगे आठ नंबर के। और वहीं अगर मैथमेटिक्स की मैं बात करूं तो बारह क्वेश्चन आते थे पहले बारह नंबर के, अब आठ क्वेश्चन आएंगे आठ नंबर के। यानी जो पार्ट बी था अपना, उस पार्ट बी में क्या हुआ कि एटी क्वेश्चन एटी मार्क्स के आते थे, अब भी एटी क्वेश्चन एटी मार्क्स के ही होंगे, लेकिन चेंजेस कर दिया दोस्तों। जो बाकी हिंदी इंग्लिश मैथमेटिक्स है उनको कम कर दिया और राजस्थान जीके का हिस्सा इन्होंने बढ़ा दिया। साठ मिनट का समय आपको यहाँ पर मिलेगा, यानी एटी क्वेश्चन है, सिक्सटी मिनट का टाइम आपको यहाँ पर मिलेगा। कुल मिलाकर के ये हुआ कि अगर बात करें पार्ट ए और बी दोनों की, तो एटी प्लस सिक्सटी लगभग वन फोर्टी क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे और जो टाइम यहाँ पर रहेगा वो है दो घंटे का, यानी एक सौ बीस मिनट, तो वही लगभग अड़तालीस सेकंड, फोर्टी एट सेकंड लगभग एक क्वेश्चन को मिलेगा। अब रही बात दोस्तों नेगेटिव मार्किंग की, तो ध्यान रखें इसमें नेगेटिव मार्किंग भी होती है और लगभग वन थर्ड नेगेटिव मार्किंग रखी जाती है। पार्ट ए में भी होती है, पार्ट बी में भी होती है। टेक्निकल हेल्पर में ऐसा नहीं होता है, टेक्निकल हेल्पर में कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है, लेकिन वहाँ पर चार ऑप्शन की जगह ऑप्शन पाँच आते हैं।
यदि मैं इन पोस्ट के लिए बात करूँ तो इन पोस्ट के लिए सिर्फ चार ही ऑप्शन आते हैं और नेगेटिव मार्किंग भी रहती है। हालांकि पेपर जो है वो एक में ही होते हैं दोनों पार्ट। तो दोस्तों ये है परिवर्तन, यानी कुल मिलाकर के जो राजस्थान जीके का हिस्सा बढ़ाने की जो मांग हो रही थी उसी मांग को पूरा किया है और वो बढ़ा दिया। दोस्तों अब यदि मैं बात करूं टेक्निकल हेल्पर की, तो इसी तरह से टेक्निकल हेल्पर के लिए भी डिमांड चल रही है। टेक्निकल हेल्पर में पार्ट ए जो है वो टेक्निकल का, वैसे नॉन टेक होता है एक से लेकर पचास तक, पार्ट ए बोल सकते हो इसको, और पार्ट बी जो है वो टेक्निकल का आता है। तो उसमें क्या होता है कि ट्रेड थ्योरी के सौ क्वेश्चन आते हैं, दो नंबर का एक क्वेश्चन होता है, यानी 200 मार्क्स के आईटीआई थ्योरी का क्वेश्चन उसमें आते हैं। टेक्निकल हेल्पर की बात कर रहा हूं मैं, पांचों निगमों की बात हो रही है, उत्पादन, प्रसारण और तीनों वितरण कंपनियां। सिलेबस सबका सेम है, एग्जाम का पैटर्न सबका सेम है। वहीं नॉन टेक के जो है वो 50 क्वेश्चन आते हैं, एक एक नंबर का होता है, यानी 50 मार्क्स का ही होता है। लेकिन साथियों ये क्या है कि जो 50 क्वेश्चन है ना, इन 50 क्वेश्चन में टेक्निकल हेल्पर के एग्जाम जो अब तक आए थे उनमें कहीं पर भी फिक्स नहीं था कि ये जो 50 क्वेश्चन है ये किस में से होंगे। इनमें कुछ भी आ जाता था, इंटरनेशनल जीके भी आ जाता था, नेशनल जीके भी आता था, जनरल साइंस भी इसमें आती थी, मैथमेटिक्स भी आती थी, कंप्यूटर के क्वेश्चंस भी आते थे, करंट जीके भी आता था, और राजस्थान का GK, history, geography, cultural and जो भी आप साइंस समझे वो सब टोटल इसमें आते थे। इसलिए अब टेक्निकल हेल्पर के लिए भी ये मांग हो रही है कि इस सिलेबस को फिक्स किया जाए। तो इस बार टेक्निकल हेल्पर में ये होगा कि 25 क्वेश्चन मैथमेटिक्स के डालेंगे और 25 क्वेश्चन राजस्थान जीके के डाले जाएंगे, यानी इस बार फिक्स है कि आपको 50 नंबर का मटेरियल कौन सा मिलेगा। दोस्तों यही था बड़ा अपडेट। वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को इस वीडियो को फॉरवर्ड ज़रूर करें।